नमस्कार दोस्तों, इस सेशन में हम पिछले हफ्ते में जितना भी करंट अफेयर डिस्कस किए हैं उससे रिलेटेड कुछ एमसीक्यू सॉल्व करेंगे। ये एमसीक्यू UPSC और स्टेट PCS Pre 2023 के लिए इम्पॉर्टेंट होंगे। ये देख लेते हैं आज हम, ये हमारा weekly current affair का शेड्यूल है, ये आप चेक कर सकते हैं। और ये हमारी जीएस की लाइव क्लासेस का शेड्यूल है। शाम को तीन बजे से पाँच बजे तक स्टेट PCS की क्लासेस चलती हैं और शाम को छः से आठ के बीच में UPSC की लाइव क्लासेस चलती हैं। तो आइए चलते हैं हम आज के अपने एमसीक्यू डिस्कशन पर। ये रहा हमारा आज का प्रश्न। पहला प्रश्न है, दुर्लभ मृदा खनिज यानी रेयर अर्थ मिनरल से संबंधित कथनों में से सही उत्तर चुनना है। पहला कथन है, रेयर अर्थ मिनरल्स भूपर्पटी पर प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। दूसरा कथन है, लिथियम और कोबाल्ट रेयर अर्थ मिनरल्स हैं। इसमें से आपको सही उत्तर चुनना है। ऑप्शन है, केवल कथन एक सही है, केवल कथन दो सही है, केवल कथन एक और दो सही है, एक और दो दोनों गलत हैं। उम्मीद करता हूँ आप आंसर मार्क कर लिए होंगे और अगर आपको ज़्यादा टाइम लगे तो आप वीडियो को पॉज करके भी आंसर मार्क करते चलिएगा और अपने स्कोर कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। आइए देखते हैं इसका आंसर क्या है। इसका आंसर है केवल कथन एक सही है। रेयर अर्थ मिनरल्स भूपर्पटी पर प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं, ये सही स्टेटमेंट है। अगर आप इसका डिटेल वीडियो देख सकते हैं तो मैं आपको आई बटन पे इसका लिंक दे दूंगा, आप वहां पे जाके देख सकते हैं। आइए हम देखते हैं अपना दूसरा क्वेश्चन। वैश्विक संधारणीयता रिपोर्ट या ग्लोबल सस्टेनेबिलिटी रिपोर्ट 2022 में भारत का कौन सा स्थान है? आइए देखते हैं इसका आंसर। इसमें पहले ऑप्शन देख लेते हैं, एक सौ इक्कीसवां, एक सौ बाईसवां, एक सौ चौबीसवां व एक सौ छब्बीसवां। आइए देख लेते हैं इसका आंसर क्या है। वैश्विक संधारणीयता रिपोर्ट 2022 में भारत का एक सौ इक्कीसवां स्थान है। भारत का एक सौ इक्कीसवां स्थान है। आइए हम अपने अगले क्वेश्चन पे चलते हैं जो कि पॉलिटी से है। राष्ट्रपति चुनाव से संबंधित कथनों पर ध्यान दीजिए। पहला कथन है, राष्ट्रपति चुनाव में लोकसभा और राज्यसभा के सभी सांसद सदस्य भाग लेते हैं। राष्ट्रपति चुनाव में लोकसभा और राज्यसभा के सभी सांसद सदस्य भाग लेते हैं। दूसरा कथन है, राज्य विधानसभाओं तथा केंद्र शासित प्रदेशों के निर्वाचित सभी सदस्य भाग लेते हैं। इसमें से आपको सही उत्तर चुनना है। केवल कथन एक सही है, केवल कथन दो सही है, कथन एक और दो दोनों सही हैं और कथन एक और दो दोनों गलत हैं। इसमें से आपको सही आंसर चुनना है।
आइए देख लेते हैं इसका सही आंसर क्या है। इसमें केवल कथन दो सही है। आपको सही कथन चुनना था, इसमें से केवल दो कथन सही है। ये है, राज्य विधानसभाओं तथा केंद्र शासित प्रदेशों के निर्वाचित सभी सदस्य भाग लेते हैं। राष्ट्रपति चुनाव में लोकसभा और राज्यसभा के सभी सांसद सदस्य भाग लेते हैं। यह गलत स्टेटमेंट है। ये क्यों गलत है? क्योंकि सभी सांसद सदस्य नहीं भाग लेते, इसमें सिर्फ निर्वाचित सदस्य ही भाग लेते हैं। निर्वाचित सदस्य ही भाग लेते हैं। निर्वाचित सदस्य, सभी सांसद में मनोनीत सांसद भी आ जाएंगे, ये आप ध्यान रखिएगा। आइए चलते हैं अपने अगले प्रश्न पर। पूर्वोत्तर भारत में अंतर्राज्यीय सीमा विवाद से संबंधित नमसाई घोषणा का संबंध है। इसमें आपको ये बताना है कि नमसाई घोषणा जो अंतर्राज अंतर्राज्यीय सीमा विवाद है यह किन स्टेटों के बीच है, किन राज्यों के बीच में है? असम या मेघालय, असम और मेघालय, अरुणाचल प्रदेश और नागालैंड, असम और मणिपुर, असम असम और अरुणाचल प्रदेश। इनमें से आपको राइट आंसर चूज करना है। आइए देख लेते हैं इसका आंसर। नमसाई घोषणा का संबंध अरुणाचल प्रदेश और असम से है, ये आप ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चित लक्स जेपलिन का संबंध किससे है? हाल ही में चर्चित लक्स जेपलिन का संबंध किससे है? अंतरिक्ष सुरक्षा प्रणाली से, काला पदार्थ यानी डार्क मैटर से, डार्क मैटर की पहचान से, सौंदर्य प्रसाधन विज्ञापन से या क्वांटम कंप्यूटर से। ये आपको इसमें राइट आंसर मार्क करना है। लक्स जेपलिन का संबंध किससे है? आइए देख लेते हैं इसका राइट आंसर। इसका राइट आंसर है डार्क मैटर या काला पदार्थ की पहचान से। ये जरूर आप याद रखिएगा, ये UPSC Pre के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है लक्स जेपलिन। हाल ही में चर्चा में रहा पोप फेम एक प्रकार है, ये नेक्स्ट क्वेश्चन है। हाल ही में चर्चा में रहा पोप फेम एक प्रकार है, किसका ये प्रकार है? पश्चात नृत्य का, ईंधन का, सोशल मीडिया में चल रहे किसी ट्रेंड का या डिजिटल बाइबल का। पोप फेम यह किससे संबंधित है, आप ये बताइए। उम्मीद करते हैं आप इसमें राइट आंसर मार्क कर लिए होंगे। आइए देख लेते हैं इसका राइट आंसर क्या है। इसका राइट आंसर है ईंधन। पोप फेम एक ईंधन का प्रकार है, ये ना तो नृत्य का प्रकार है, ना किसी सोशल मीडिया ट्रेंड का, ये ना ही डिजिटल बाइबल का। आइए देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों में से सही कथन चुनना है। पहला कथन है, भारत विश्व का सबसे बड़ा तंबाकू उत्पाद राष्ट्र है। इसको बताना है सही है या गलत। भारत तंबाकू का दूसरा सबसे बड़ा निर्यातक देश है। तंबाकू का दूसरा सबसे बड़ा निर्यातक देश है। भारत तंबाकू में उत्पादन भारत में तंबाकू का उत्पादन रबी की फसल के रूप में होता है। चौथा ऑप्शन है, भारत में तंबाकू वाणिज्य और व्यापार का शासी निकाय तंबाकू बोर्ड है। इसमें से आपको सही कथन चुनना है। जिस क्वेश्चन में आपको ज़्यादा समय लगे पढ़ने में, आप उसको पॉज करके उसका आंसर दे सकते हैं। इसके ऑप्शन है केवल कथन एक सही है, केवल कथन एक और दो सही है, कथन दो और तीन सही हैं और कथन दो, तीन और चार सही हैं। इसमें से आपको सही आंसर चुनना है। आइए देख लेते हैं इसका राइट आंसर क्या है। इसका राइट आंसर है आंसर डी, केवल कथन दो, तीन और चार सही है। भारत विश्व का सबसे बड़ा तंबाकू उत्पादक राष्ट्र है, ये ये कथन गलत है, बाकी तीनों सही हैं। भारत विश्व का सबसे बड़ा तंबाकू उत्पादक नहीं, विश्व का दूसरा सबसे बड़ा तंबाकू उत्पादक है, पहला चीन है। आइए देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन है, रभा जनजाति किस देश में पाई जाती है? रभा जनजाति किस देश में पाई जाती है? दक्षिण अफ्रीका, जिबूती, भारत या इराक में? आपको इसका राइट आंसर मार्क करना है। आइए देखते हैं इसका राइट आंसर क्या है। रभा जनजाति भारत में पाई जाती है, ये इंपॉर्टेंट है, ये आप याद रखिएगा। रभा जनजाति भारत में पाई जाती है और ये भारत के असम और पश्चिम बंगाल राज्य में पाई जाती है और असम के गारो हिल्स में पाई जाती है। आइए देख लेते हैं हमारा अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित पुस्तकों और उनके लेखकों में से कौन या कौन से सही सुमेलित हैं? ये पुस्तक दी हुई हैं और ये उनके लेखक, आपको ये बताना है कि इनमें से कौन सही सुमेलित हैं। नखशिख यह छत्रपति संभाजी ने लिखा, चिकित्सा दर्पण दिवोदास जी ने लिखा, सात शतक कल्हाण जी ने लिखा या नायिका भेद कालिदास ने लिखा। इसमें से सही कूट चुनना है आपको। आ केवल एक, केवल एक और दो, केवल दो और चार, केवल दो और तीन। इसमें से आपको राइट आंसर चूज करना है। आइए हम अपना इसका आंसर देख लेते हैं। इसका राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर है बा, केवल एक और दो, केवल एक और दो सही सुमेलित है। नखशिख छत्रपति संभाजी द्वारा लिखा गया, चिकित्सा दर्पण दिवोदास जी द्वारा लिखा गया और शतशतक शतशतक भी छत्रपति संभाजी द्वारा लिखा गया है और नायिका भेद भी संभाजी द्वारा ही लिखा गया है। ये क्वेश्चन प्री के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है 2023 में जो होने वाला है।
हाल ही में चर्चित संगठन आई टू यू टू के सदस्य देश हैं। आपको आई टू यू टू के सदस्य देश बताने हैं। पहला है भारत, भारत, इंडोनेशिया, संयुक्त राज्य अमेरिका यानी यूएसए और संयुक्त अरब अमीरात यूएई। दूसरा ऑप्शन है भारत, इजराइल, यूएसए, यूएई। तीसरा ऑप्शन है ईरान, इराक, संयुक्त राज्य अमेरिका या संयुक्त अरब अमीरात। चौथा ऑप्शन है ईरान, इराक, यूएसए या यूएई। इन चारों में से कौन कौन से देश आई टू यू टू संगठन के सदस्य देश हैं? आइए देख लेते हैं इसका राइट आंसर क्या है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन दो, भारत, इजराइल, संयुक्त इंडिया, इजराइल, यूएसए और यूएई। आप इसको ऐसे समझ सकते हैं, इसमें दो आई हो गए, ये दो आई हो गए और दो यू हो गए, तो आई टू यू टू इसी से मिलके बना है। ये था हमारा आज का क्वेश्चन आंसर का डिस्कशन। ये आपको क्वेश्चन कैसे लगे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, और हाँ अपना आप स्कोर भी बताइएगा, चाहे आपके टू आउट ऑफ टेन हो या टेन आउट ऑफ टेन, अपना आंसर या अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख ज़रूर लिखिएगा। Thank you for watching.